राधे राधे दोस्तों। दोस्तों, कहा जाता है कि जो भारत है संतों की भूमि है, यहाँ बड़े से बड़े ऋषि मुनि हुए हैं। मेरे प्यारे साथियों, एक कहावत और है कि जो सच्चे साधु होते हैं उनके दर्शन बड़े दुर्लभ होते हैं। जाने कौन जन्म की तपस्या थी, जाने कौन जन्म के हमारे अच्छे कर्म थे, जो आज हम एक ऐसे संत के पास पहुँचे और ऐसे संत के दर्शन किए जिनके दर्शन करना इतना आसान नहीं था। दोस्तों, मथुरा के एक गांव सी पलसो, पलसो करके ये गांव है, यहाँ पर एक बाबा हैं। ये बाबा पिछले 41 साल से बैठे नहीं हैं, इसलिए इन बाबा को खड़ेश्वरी बाबा भी कहा जाता है। इन्होंने एक प्रण ले रखा है हमेशा खड़े होकर प्रभु की साधना करने का। तो ये हमेशा प्रभु की खड़े होकर के ही साधना करते हैं, प्रार्थना करते हैं। दोस्तों, चाहे दिन गर्मी के हों या सर्दी के हों, तो ये भरी गर्मी में या भरी सर्दी में आग लगा करके एक धुनी लगाते हैं, तपस्या करते हैं, अपने चारों ओर आग लगा देते हैं और सिर पर भी आग का एक बर्तन टाइप का रखते हैं। दोस्तों, ये जो तपस्या है, ये जो प्रण है, बहुत ही कठिन होता है, इसे निभाना इतना आसान नहीं होता। जब हमने इन महापुरुष से बात की तो इन्होंने कहा, ये जो दर्द सहन करने की शक्ति है प्रभु देते हैं और कभी भी कोई तकलीफ नहीं आए, ऐसा प्रभु हमेशा ध्यान रखते हैं। शुरुआत में जब इन्होंने ये प्रण लिया था तो बहुत दिक्कतें हुई, बहुत ज़्यादा तकलीफ हुई। साधु बताते हैं कि इनके जो पैर हैं बुरी तरीके से सड़ जाते हैं, गल जाते हैं, इनमें से खून आने लगता है। दोस्तों सोचिए, एक ऐसा संत जो 41 साल से बैठा नहीं है, 41 साल से उसने अन्न नहीं खाया है, वह हमेशा जो वस्त्र अभी इन्होंने पहन रखे हैं इसी तरीके से ये पहन कर रखते हैं। सोचिए, जो इंसान 41 साल से बैठा नहीं हो, उसकी जो दिनचर्या है किस तरीके से व्यतीत होती होगी। दोस्तों, कितनी भी दुख तकलीफें आए परंतु ये बैठते नहीं हैं, हिम्मत नहीं हारते हैं। इनकी जो साधना है बहुत कठिन है। इन्होंने कितनी तकलीफें दर्द झेले हैं, आप इनके पैरों को देख करके एक अंदाज़ा लगा सकते हैं। इन्होंने जैसा हमें बताया कि 41 साल से ये बैठे नहीं हैं, इनके पैरों में सूजन, दर्द, ब्लड गल जाते हैं, सड़ जाते हैं, लेकिन ये हिम्मत नहीं हारते और कहते हैं प्रभु हमेशा हमारा ध्यान रखते हैं, शक्ति देते हैं। जब हमने गांव के आसपास के लोगों से पूछा तो उन्होंने कहा, बाबा के पास आकर के बड़ा ही सुकून मिलता है, बड़ी ही शांति मिलती है। यहाँ आकर के ऐसा लगता है कि जितने भी दुख दर्द हैं सब दूर हो गए हैं। दोस्तों, साधु की संगति बहुत ही महान होती है और कहते हैं कि ऐसे ऋषि मुनियों के पास बैठने से भी आत्मा तृप्त हो जाती है, तो ये वास्तविकता है। आप कभी जब मौका मिले, जब भी आप मथुरा आए तो एक बार सीपलसो गांव आकर के जरूर देखें और बाबा के दर्शन जरूर करें। ऐसा कहा जाता है कि जो ऋषि होते हैं, जो साधु होते हैं, वो मोह माया को त्याग देते हैं। ऐसा ही हमें यहाँ देखने को मिला। लोग बताते हैं कि बाबा को दान में, दक्षिणा में बहुत सारे लोग पैसा देने की कोशिश करते हैं, परंतु बाबा लेते नहीं हैं। वो साफ-साफ मना कर देते हैं, क्योंकि वो जानते हैं कि इस धन दौलत माया के चक्कर में अगर मैं फंस गया तो प्रभु का ध्यान नहीं रख पाऊंगा। और ये ऐसे सिद्ध पुरुष हैं कि इनको मोह माया भी अपनी ओर आकर्षित नहीं कर सकती है। अगर आपको दर्शन करके अच्छा लगा है तो एक बार कमेंट में राधे राधे जरूर लिखिएगा और वीडियो को शेयर करना ना भूलिएगा, क्योंकि ऐसे साधुओं के दर्शन बहुत ही दुर्लभ होते हैं। अगर आपने दर्शन पा लिए हैं तो आप इस वीडियो को शेयर करके पुण्य कमाइए और अन्य लोगों के भी दर्शन कराइए। जल्द मिलते हैं नई वीडियो में। राधे राधे।